पर ये राय या इस वक्त मिलती हुई लेकिन एक और स्पेस है जो कि आज बजिंग है जबरदस अक्षन शुगर सेक्टर में चीनी शेरों की मिठास जो है लगाता दो सेशन से दो दिनों से हम देख रहे हैं अच्छी खासी तेजी के साथ बढ़ती हुई बढ़रामपुर ची तक की तेजी धांपुर शुगर के स्टॉक में नज़र आई है चीनी शेरों में इस मिठास के पीशे की वज़े क्या है आईए डिम्पी से समझते हैं डिम्पी बताएं हाला कि शुगर स्टॉक्स को लेकर आप मार्केट में यह है कि शुगर खाना नहीं चाहिए शुगर आपको हो जाता है लेकिन शुगर कंपनी आपको बहुत अच्छा रिटन्स दे रही है अगर आप शुगर वाले स्टॉक्स में हैं तो उसकी दो बड़ी वज़े हैं पहल से इंपॉर्टन बात है कि सरकार ने कुछ कोटा दिया था कि आप इतनी कोटे का एक्सपोर्ट कर सकते हैं शुगर कंपनी को वो था 63,000 तन का अभी करीब 40,000 तन का जो शुगर एक्सपोर्ट हो रहा है उस पे शुगर कंपनिया री नेगुशिशिशन वाले मूड पर आ ग से दूसरा आता है ब्राजील से तो मैं एक एक करके बताता हूँ कि इस समय वापे हुआ क्या अगर आप ब्राजील के हिसाब से देखेंगे तो वापे सप्लाई घटी है यानि कि शुगर की प्रड़क्शन कम होई उससे सप्लाई कम होई दूसरा वहाँ पर भी बायो ये government इनको allow किया हुआ है लेकिन अभी 40-50,000 टन का sugar ऐसा है जिस पे sugar company खुछ से re-negociation के लिए आ गई है उनका मानना है क्योंकि international market में sugar के दाम बहुत तेजी से बढ़े हैं एक चार्ट आप की स्क्रीन पर आ जाएगा आप उसमें चेक करेंगे सिर्फ October low पे जाएं 17 डॉलर रॉज शूगर का दाम था अब वो बढ़कर 20 डॉलर हो गया तो इस सारी के सारी sugar company आप इस फिराक में हैं या तो डिफॉल्ट कर दो उनको supply दो मत या तो re-negociate कर दो इसलिए आप देख पारें सारी sugar companies के दाम एका एक बढ़ गए हैं इसकी दूसरी वज़े में आपको और बताता हूँ है एथनॉल असल में सरकार का एथनॉल की स्कीम भारत में भी बहुत तेज है और इस sugar company जितनी sugar produce करती है अब उनकी एथनॉल की डिमांड भी बहुत तेजी से बढ़ी है गौर्वर्मेंट दाम भी बढ़ा दिये हैं टार्गेट था 10% का और 2025 तक सरकार का टार्गेट है 20% करने का तो ओल्मोस्ट टार्गेट की करीब जा रही है तो एथनॉल की डिमांड बहुत ज़ादा है इस समय और अगर आप एथनॉल के हिसाब से AMC को सप्लाई देखेंग दूसरा एथनॉल के यहाँ पर ब्लेंडिंग का बेनिफिट तो इसलिए शुगर कंपरीज आपको काफी तेजी से उपर आती हूँ दिख रही है आईए शुगर स्टॉक्स में कुछ ट्रेडिंग आइडियर सुदीप के साथ सुदीप आपको कौन सार स्टॉक पसंद आता है दुवारकेश बल्रामपूर श्री रेनुका भी बड़ा हो गया है अल्मूस्ट परिनी स्टॉक बनके कहां पर ट्रेडिंग ऑपरचुनिटी है सबसे बढ़िया यह सारे चार्ट में अगर हम देखे तो श्री रेनुका ही अगर हम वीकली डेली मंतली चार्ट देखे रहा है तो चार्ट स्ट्रक्चर पर मुझे लग रहा है कि रेनुका शुगर ही सबसे दादा एक बड़िया पैटन दिखा रहा है और स्पेसिपिकली अगर इसकी बात करें तो वीकली चार्ट पर एक राउंडिंग बॉटम बना था पहले 25-30 रुपे के लेवल पर फिर उसके बाद एक हायर बॉटम बना एक सपोर्ट जोन बना 45 के असपास का और उस वहां से जो यह 65 का एक बार 65-67 का अपमू आया था फिर इसने यही सेम उपर के ट्रेजेक्टरी पे यह स्टॉक कंटिनूसली ट्रेड कर रहा है 55-60-65 के रेंज में तो उपरी इस तरह पे यहां पे कहीं profit booking नहीं आयती है अगर हम relatively दूसरे sugar stocks देके तो वहां पे selling pressure भी पिछले कुछ एक ग्रेड महिने में पे देखा गया था बट श्री रेनू का sugars का चार्ट है वो completely sugar sector के बाकी stocks से आउट परफॉर्म कर रहा है तो अगर हम daily chart के सबसे देखे और short term view अगर ले तो यह stock अपने 50 और 100 DA में के ऊपर trade भी कर रहा है और काफी दिनों से sustain कर रहा है तो मुझे लग रहा है कि यहां पे 52 के stop loss से अगर हम यहां पे buying की position बनाए तो अगले कुछ हफतों में हमें यहां पे around 68 से 75 के targets उपर के level पे दिख सकते हैं क्योंकि overall trend positive है कोई भी minority पाए तो हमें इसमें buying की position बनानी चाहिए ठीक है चीनी stocks में तो कुछ अच्छी opportunities नजारा रही है